आप देखर देखरें डीसीपी न्यूज डिटेक्टिव क्राइम प्रेस इनकी जो मांगे है उसको अंसुना किया गया है और अभी तक इनकी मांगे को नहीं सुना गया है हम आपको बताते चले कि परदेश सरकार का ये अंतिम बिदान सबा सत्र भी संपन हो चुका है और उसके बाद अब चंद समय बचा हुआ है कभी भी दिसम्बर के अंत में या जनवरी के शायद पहले सबतहा में जो है आचारसाई तर लग जाएगी और उसके बाद कहीं ना कहीं इस सरकार का कारेकाल समापत हो जाएगा लेकिन अभी तक इन सबी की पीडा को नहीं सुना गया है मैं आज Ground Zero पर मौझूद हूँ जानने की कोशिश करूँगा मेरे साथ या नारिशक्ती भी मौझूद है और यवा भी मौझूद है मैं इन सब की क्या बोलते परतिक्रिया जानना चाहूँगा कि आखिर अपने सरक लगाने पर बैटे हुए तमाम बोर्ड भी आपने लगाए है और मुतमाम मंत्रियों से मुलाकात के भी आपने विगवति जो पहले आई है या अगवार की कटिंग है वह आपने लगाई है बेंडरों पर क्या कारण है क्यों नहीं सुना जा रहा है क्या परदेश सरकार को मतलब विवाओं की चिंता नहीं है या नहीं है पिलाल हमने जो ट्रैनिंग के उस बैस मे अपना रोजगार मांग रहे हैं पर सरउकार हमारी बात पर नहीं यह ट्रेनिंग आपने कब की थी मैंने उनिस वीस में की है 2019 में और मतलब राज की द्यान चौबटिया से अलमोडा में है जो एक साल की ट्रेनिंग होती है हमारी वहां पर वहीं पर ट्रेनिंग के लिए इन्होंने गोशना की इस गोशना को देखते हम पिछले 6 मैंने से लगा लेटर भेज रहे हैं कि आप इस पर विगवती जारी करें उन्होंने फाइल करके भी दिया वित्त में लटकी हुई फाइल उसके लिए भी पिछले 16 नमंबर को आने के बाद हमने मंत्री जी ने हमारी बात सुनी बात सुनने के बाद यही बात बोली कि आपकी अगले आस-पास बैठे हुए साम को साड़े तीन चार बजे की बीच की टाइम है उस टाइम मंत्री जी बाहर निकले हमने बैदने हमारी बात मला अंदर जाने के लिए हमें बिल्कुल मना कर दिया बाकी जो वी आईपी लोग तिरे वो जा रहे थे लगातार जा रहे थे अब शाय साने के माध्यम से और यह बात बोली कि अगर तुम इस तरह से करोगे तो हम तुमारी भरती की जो फाइल है वो कैंसिल कर देंगे और मने शब्द किसके तेव यह सब्द मानिय सुबो दुन्याल जी के थे जिन से हम यह उमीद रखते हैं कि हम लोगों को यह रोजगार दें और उन्होंने जिस तरीके से यह बता रहे हैं कि उन्होंने जो इनके साथ रियक्ट किया है वो बिल्कुल भी एक मंत्री का एक मंत्री का जो अपने प्रजा के प्रती होना चे वो बिल्कुल भी उचित नहीं कहा जा सकता है और यह निश्चित तोर पर इवाओं के लिए य जाने कोशिश करूँगा पमार जी मैंने इनकी पर्तिकिरिया भी सुनी और जिस तरीके से ये व्यक्ति कर रहे हैं कि उन्याल जी ने जो रियक्षन उनका था जब उनसे मिलने गए थे आखिर परदेश के बेरोजगार रिवा परदेश के पिडित लोग अगर मंत्री के हमें परचन बहुमत देकर जिताया था हुआ क्या था उन्होंने बड़े बड़े जुमले उस दोरान फैंके का च्छे महां के अंदर सारे रिक्त पदम भर देंगे और उसके बाद क्या हुआ आज हाला जसके तरसे गांदी पार्क में आप नजर मार के देख लीजे किस पर नहीं का है उन्याल जी ने उन्याल जी ने इससे पहले 2018 में जब यही उद्यान का एक मामला चल रहा था जिनको जॉइनिंग रुकी वही थी वह लोग जब जाते थे वहां पर वह वीडियो वाइरल भी वहाता है वहां पर उन्होंने कहा कि तुमने मुझे विधायक नहीं तो हम ऐसे लोगों को चुनकर जब भेजेंगे ऐसे लोगों के तो कड़ा विरोध होना चाहिए जिस छेतर के वह विधायक है मैं वहां के जनता को भी आवान करना चाहता हूं ऐसे लोगों को आप वहां का विधायक या परतिनिदी चुनकर विधान सबा में भेजोगे ऐस युवा को आप इस परकार से लतार लगा रहे हो तो देखिए उन्याल जी आप से हम इस पर श्रूप से कह देते हैं घमंड आपके अंदर आ चुका है इतने की मैं तो सबसे सर्वस्रेश्ट हूं यह आप भूल जाए युवा जरूर जबाब देगा यह जो उद्यान सामला है विभाग मंत्री होने के नाते आपका करतब्य बनता है आपका दाइत तो बनता है कि यह जो 2014 के बाद से इस विभाग में भरती नहीं निकलिए उस भरती को आप निकालिए क्योंकि आप लोगों ने आपकी सरकार ने 2400 पत भरने का जो निर्णे लिया था वह अभी उनकी फाइल निरस करने की एक चेतावनी दी जाती है क्या एक चुनेवे परतिनीदी के द्वारा इस तरीके का अपनी जनता के परति बीहेवियर कितना उचित है इसका निर्णे 2022 में ये इवा जरूर करेंगे मैं जाने की कोशिश करूँगा क्योंकि और भी कुछ इवा सा अपने नेताओं से जिस्तह बनी तो वरतमान मुख्य मंत्री सहाब है उन्हें का युवां के लिए काम हो रहा है पर यहां तो पूरी तरीकी से छो हे युवां का सोसड़ हो रहा है किसी युवां का रोजगार नहीं मिल रहा है और हम जैसे लोग जो माली जयरू बहुत एस तो ये निश्चित तोर पे तमाम यवाओं की आप परतिकरिया सुन रहे हैं और आम जान सकते हैं कि इनको एक चिताओनी ये कह रहे हैं कि हमको चिताया जाता है कि तुमारे रोजगार चीने जाएंगे और प्रशन ये उड़ता है मंतरी साहब कि जिनको रोजगार मिला ही नह पास जाना है कास रिपोर्ट के साथ आप देख रहे थे उत्रा खंड की राज़ानी देरादून के एत्यासिक गांधी पार्क से सहवी कैमरामेन पर्दी बंडारी के साथ दिवान नौट्याल की रिपोर्ट डिसीपी न्यूज उत्राखंड के लिए आप तेल करदेवी थी बिस दिटेक्टिव क्राइब प्रेस्ट